हेलो साथियों, स्वागत है आपका C S P Rizwan YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं कि Covid के जो थर्ड phase का वैक्सीनेशन शुरू होने वाला है उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है। फर्स्ट phase और सेकंड phase के जो वैक्सीनेशन है वो वैसे ही चलते रहेंगे जैसे चल रहे हैं, और उसके लिए आप डायरेक्ट हॉस्पिटल में जाके रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, लेकिन थर्ड phase के लिए आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता होगी। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको कैसे कराना है। तो सबसे पहले अगर आपके पास आरोग्य सेतु ऐप है तो आप वहां पर भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, या फिर आपको एक वेबसाइट खोलनी है C O W I N dot G O V dot in, Cowin, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, CoWIN dot G O V dot in. बड़ी आसानी से ये रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसको आसानी समझने के लिए हमने तीन चरणों में डिवाइड किया है। सबसे पहले आपको CoWIN dot G O V dot in खोलनी है, या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके सीधे आप उस वेबसाइट को खोल सकते हैं। वेबसाइट खोलने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, तब अगर आप डेस्कटॉप पे हैं तो आपके राइट हैंड की तरफ आ रहा होगा, अगर आप मोबाइल पे हैं तो हल्का सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो येलो कलर का एक बटन आ रहा होगा, आइकन आ रहा होगा, उस पर लिखा होगा रजिस्टर्ड योरसेल्फ। तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। मोबाइल नंबर जब आप दर्ज करेंगे तो और क्लिक करेंगे तो एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आप उसके अंदर एंटर करेंगे। इस प्रकार आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड हो गया। अब एक नया फेज खुल के आएगा, नया वेब पेज खुल कर आएगा जिसमें आपको अपनी पर्सनल डिटेल, नाम पता वगैरह डालना है। इसमें आप अपना नाम पता जो डिटेल मांगी गई है वो डिटेल डालें। अगर आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं जैसे डायबिटीज़, अस्थमा वगैरह, तो उसकी स्पेसिफाइड आपको जानकारी वहाँ पर देनी है। अगर आप नहीं हैं ग्रसित तो नॉर्मल आप अपना फॉर्म भरिए और फॉर्म भरने के बाद रजिस्टर कर लीजिए। इसके बाद तीसरे चरण में आपको अपनी अपॉइंटमेंट डेट लेनी है। तो पहले चरण में मोबाइल रजिस्टर कराना है, दूसरे चरण में पर्सनल डिटेल्स डालनी है, और तीसरे चरण में आप अपनी सुविधा और व्यस्तता के हिसाब से जब भी आप फ्री हों तो आप अपना अपॉइंटमेंट डेट फिक्स कर सकते हैं। आपने अपॉइंटमेंट डेट फिक्स कर दी, अपॉइंटमेंट डेट सीज कर दी, उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। अब उस डेट में जब आपने अपॉइंटमेंट लिया है, आप अपने सेंटर पर जाके Covid की वेक्सीन लगवा सकते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है। ये पंजीकरण बड़ा आसान है, आपको बहुत ज़्यादा घबराने की और चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, निःशुल्क है। या तो CoWIN dot G O V dot in से करा सकते हैं या आरोग्य सेतु ऐप से करा सकते हैं, किसी भी मीडिएटर के द्वारा नहीं कराइए। आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल या डेस्कटॉप पर इस रजिस्ट्रेशन को कर सकते हैं। साथ ही एक चीज़ और ध्यान रखें कि ये दो वेक्सीन है। पहली वेक्सीन लगने के 28 या 45 दिन बाद आपको दूसरी वेक्सीन लगेगी, और इन दोनों वेक्सीन के लगने के बाद भी आप आपको ऐसा नहीं सोचिए कि आप बिल्कुल अमृत पी लिया है आपने, उसके बाद भी आप मास्क का प्रयोग करें, क्योंकि आप अगर संक्रमित नहीं होंगे तो आप दूसरे को संक्रमित कर सकते हैं। आपका जो संक्रमण है, अगर आप सभी लोगों में जाएंगे, घूमेंगे और बिना मास्क के रहेंगे तो आप दूसरों को संक्रमित कर सकते हैं। आप पे तो संक्रमण का जो चांस है वो बहुत कम हो जाएगा। लेकिन इस बात पर भी ध्यान रहें, वैक्सीनेशन के बाद आप प्रिकॉशन कम ना करें, जल्दीबाजी ना करें, आराम से रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। ऐसा ना हो कि आप जल्दी जल्दी में 28 अप्रैल से ये रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाला है और 1 मई से आपका वैक्सीनेशन शुरू होगा, तो 28 मई से आप रजिस्ट्रेशन करा लें। ऐसा ना हो आप जल्दीबाजी में वेबसाइट क्रैश कर दें, बड़ा आराम से करें, कोई हड़बड़ाहट की ज़रूरत नहीं है। याद रहे इस बार थर्ड phase में एक नंबर से एक ही रजिस्ट्रेशन होगा। अगर आपके घर में 18 साल से ऊपर के दो लोग हैं, जो थर्ड phase है उसमें आपको पता होगा 18 साल से ऊपर के लोगों का, सभी भारतीय नागरिकों का Covid की वेक्सीन लगाई जाएगी। तो आपके घर में अगर दो लोग ऐसे हैं जो 18 साल के ऊपर के हैं तो आपको दो मोबाइल नंबरों की आवश्यकता होगी। अब कीमत की बात करते हैं, Covid का टीका की कीमत क्या है, तो ये आपके राज्य के हिसाब से वेरी करती है। जैसे कई राज्य हैं, उत्तर प्रदेश, असम, सिक्किम, बिहार, केरल, आंध्र प्रदेश, दिल्ली वगैरह में Covid की वेक्सीन फ्री कर दी गई है राज्य सरकारों के द्वारा। तो ये आप अपने राज्य के हिसाब से देख सकते हैं, आप जिस राज्य में पढ़ते हैं आपको Covid की वेक्सीन का अलग अलग शुल्क देना होगा। अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते हैं तो आपको अलग शुल्क देना होगा। तो ये बड़ा आसान तरीका हमने आपको बता दिया रजिस्ट्रेशन कराने का। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी परेशानी या फिर कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, कमेंट बॉक्स में कोई भी आप जानकारी पूछ सकते हैं, आपको निश्चित ही उसका जवाब दिया जाएगा। साथ ही साथ अफवाह न फैलाएं कि Covid के वैक्सीन लगने से ये हो गया वो हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। करोड़ों लोगों को अभी तक वैक्सीन लग चुकी है और थोड़ा बहुत आ, आ, सर में भारीपन या बुखार आने के अलावा और भी कोई मेजर परेशानी किसी को नहीं आई है। सारे सोशल मीडिया पे अफवाहें फैलाई जा रही हैं, तो आपको Covid की वैक्सीन ज़रूर ही ज़रूर लेनी है। रजिस्ट्रेशन का तरीका हमने आपको बता दिया। और अगर आपको ये वीडियो इंपॉर्टेंट लगता है तो आप अपने सभी ग्रुपों में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में इसको ज़रूर शेयर करें, अपने दोस्तों को भी रिकमेंड करें और कहें उनको कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि लोगों को तरीका पता चले, वरना लोगों को अभी तरीका ही पता नहीं है कि रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये तरीका पता चले। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।